साथ हल्थ सेक्टर और एजुकेशन सेक्टर पर सबसे ज़्यादा फोकस किया गया है और हम अपने इस कास पेशकस में जाने की कोशिश करेंगे कि जार्खन के अलग-अलग शाहरों से क्या कुछ प्रतिक्रिया सामने आ रही है सबसे पहले हम रुक करेंगे कोईला नगरी धन पहले आपको मैं बता दू कि कोईलांचल बहुत बड़ा सहर है देश की कोईला राजधानी है और जब भी आम बजट पेस होते हैं तो बहुत सारी निगाहें यहां के जो अस्थानी लोग है जो वेवसाई है जो एजुकेटेड लोग है जो एजुकेशन से जुड़े धनवाद से सीधे कनेक्टिविटी साउथ साउथ के हर स्टेट से हो लेकिन ऐसा कुछ हुआ ने फिर भी बजट में सरकार ने स्वास्त को लेकर के सिक्षा को लेकर के काफी बड़ी घुशनाएं की और खास करके किसान आंदोलन चल रहा तो उसको लेकर के वी लेकिन हम केंद्री बजट की बात है तो हम लोगों को इसको केंद्री इस तरपे ही लेने क्या होशकता है और एक सो साल के पेंड़मिक जो एक सो साल के बाद एक पेंड़मिक आया जिसमें कई महीनों तक उद्योग धंदे लोहों के रुजगार छुटे देश एक बड़ी भी करना है तो उसके लिए जेस्टी काउंसिल है अन्य सेक्टर्स में भी काम करने एक लिए सरकार क्या करती है कि नितिये बनाती है कि हम डारेक्ट पहले ही या बीच में ही कभी कोई कुई कधम का छेत्र अच्छूता रह गया था अब तक और इस स्वास के छेत्र में पिछले दिनों जब कोरोना का लाया तो उसमें पूरे देश में आईश्यू के बेट्स बहुत बढ़े हैं बहुत अधिक बढ़े आईश्यू के तो यह एक मैसेज था अभी जो सरकार ने बजट में उसका प्रावधान के एक मैसेज दिया है कि हम हेल्थ सेक्टर पर कंसर्ण करते हैं साथी साथ हम लोग जो धनबाद की मांगे हैं चुकि र ट्रेने चले साथ के लिए लग से ट्रेन चले कुछ चेनई और बैंगलोर के लिए लग से ट्रेन जाए इसके अलावा जो दिल्ली के लिए ट्रेन और बंबभी के लिए ट्रेनों की मांग हम लोग लगातार करते हैं तो जो धनबाद को लेकर के कंसर्ण है वो तो अभी तक पूरा नहीं होता दिख रहा है लेकिन मुझे अपे इच्छा है इस बात जो बात सरकार के समक्ष भी है उनके आतों पे सरकार गंभी जैसे एरपोर्ट के लिए बहुत बड़ी आरता रखता है और यह आरता इसलिए रखता है कि धनबाद में जिस्ता के संस्थान है चाहे वह आयटी हो या बीसीसियल हो चाहे आप कह सकते हैं कि बियाटी सिंद्री है इसके लावां MPL जैसे बड़े संस्थान है आसपास में और उनके लिए हेल्थ सेक्टर में काफी जरोत है और मुझे लगता है कि यह जल्द ही पूरा करने की संभावना और आने वाला बजट जो है जो नेक्स्ट येर जो आएगा उसमें जो उद्योग धंद्यों के भी जो कमीद हा गई है उसको सरकार पूरा करने का प्रयास करी है कुछ सान दिखता है क्या बजट में ऐसा कुछ तकि मैं तो इसको ऐसे लेता हूं कि यह जब से देशाजाद हुआ जब से पहला बजट पेस हुआ तब से ही लेके अब तक जिस राजियों में चुना होने होते हो उन राजियों की चर्चा बजट में जरूर आती है लेकिन बजट के जो एलोकेशन होते हैं वो तो एक प्रोपोर्शनेट रास्ता है उसका प्रोपोर्शनेट तरीके से जाता है कुछ राजियों में यह लगता है कि वहाँ पे बजट ज्यादा चला गया है जबकि अगर कोडिनेशन की बात करे तो जहारकन और केंद्र सरकार का जो क केंद्र के माननिये पधानमंति देंद्र मोदी जी की सरकार के बीच में रहा तो इसको हर चसमे को हर चीजों को राजितिक चसमे से नहीं देखना है इसको इसतर से देखना है कि चुकि चुनाओ है तो वहाँ के लोगों को जनकारी होनी चाहिए कि हम लोग आपके लिए एक है कि स्टील की कीमतें कम होंगी तो क्या इन सब का फायदा है निर्मान उद्योग यानि कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री पे भी पड़ेगा क्या कहता है राजीर सर्मा जी पूछी ज़रा उन से निर्मान को लेकर के इंड़स्ट्री को डेवलफ करने को लेकर के सरकार ने कड़े कदम उठा है स्टील के दामों में गिरावट करने की बात आ रही है तो क्या इसका फायदा इंड़स्ट्रियल को मिलेगा जहां तक उद्योग धंदो की बात है अभी आपने जो स्टील की बात की स्टील किसी भी इकनोमी की दिएड़ होता है कोल, स्टील, सिमेंट ये जो है ये जो इन्फरस्ट्रक्शर से जुड़े प्रोजेक्ट के लिए बहुत बड़ी आवश्यक्ता होती है और मुझे लगता है कि माननीय मंत्री नितिन गड़करी जी ने भी प्रधान मंत्री करेले को इसके लिए लिखा है तो ये हम सबों का कंसर्ण है क्योंकि जिस्तर से स्टील के दाम बढ़े उससे लागत बढ़ेगी और काम कम होगा तो हम लोग एक बात और कह सकते हैं कि ease of doing business में सरकार को और सारे बहुत सारे कदमों को उठाने की होता है हो ये रहा है कि सरकार दो कदम बढ़ाती है और पता नहीं कैसे वो चार कदम पीशे चला जाता है ये लगातार देखने में आया क्योंकि जिस तरह से कठिनाईयां बढ़ती जा रही है इस उप डूइंग बिजनेस में कुछ सुधार हुए लेकिन कुछ चीजों में ऐसी कड़ाई या ऐसी तकलिफें बढ़ गई जिससे उद्योग धंदों चलाने में लोगों को परिशानी होती है उनके जो पैसे लियाता है फीस और लाइसेंस फीस के नाम पर जो एमाउंट लिया जाता है उसमें लगातार बढ़ोतरी से उद्योग धंदों की लागत बढ़ती है और लागत जब बढ़ेगी तो सुवाई बात है कि हमारा माल हमेशा महंगा बनेगा और माल महंगा और इससे महंगाई पर इसर पड़ेगा सरकार को इन चुछों पर देखना चाहिए तो उद्ये आप सुन रहे थे राजी सर्मा ने कई अहम बाते की हैं बजट को लेकर के हलाकि कुछ बातों को छोड़ दिया जाए तो बजट सकारातमा है लेकिन जो खास करके जो मध्यमव मध्यमवर के लोग हैं उनके लिए खास कुछ खास बजट में दिखानी है और खास करके जो तरहे हैं को छोटे उद्योग पती है चोटे-चोटे लगू और कुटी रूद्योग धंद्यवाले हैं उनके लिए क्या कुछ और होना चाहिए ता क्यां? विए राजी सर्वा जी क्या कहता है क्या और होना चाहिए था और जिस्तर की महगाई बढ़ी है जिस्तर से लागत बढ़ी है सरकार अगर छोटे वेवसाईओं के लिए सचेत रही होती है ओनलाइन से लड़ने के लिए तंतर तयाही करती है तो बड़ी संख्या में बंध होने का खत्रा खड़ा हो गया है सरकार को कोई ऐसा तंतर विक्षित करने की जुरोथ है जिससे छोटे वैपारियों को सरकार को कुछ कदम ऐसे उठाने होंगे जिनसे उनका वैपार रोजगार प्रभवित नहीं हो चुकि वह एक व्यक्षित करता हो उसके साथ उनके दुकानों में काम करने वाले आसपास रहने वाले एक पूरी एकनोमी चलती है इससे और एक एकनोमी ध्वस्त हो और दूसरी ए लाब नहीं होता है इवन होना यह चाहिए कि ऑनलाइन को कुछ बंदी से लगे और हमें भी जो छोटे दुकंदार है उनको उसका लाब मिले कैसे की वह बहतर तरीके से सरकार के द्वारा को ऐसा फोरम खड़ा हो सरकार ऐसी कुछ नितियां लेकिया है जिससे रिटेल लेकियां कि रोजगार जाने का खत्रा खकड़ा हिए स्वारोजगार की बात होती है उसमें दुकाने बंद जो लोग स्वारोजगार करें अगर उनका रोजगार मापत होगा उनकी हलत क्या होगा आप अंदाज लगा सकते हैं उद्धे आपने सुना सरकार ने जो किशान को ले करके किया है आम लोगों के लिए भी वैसे ही योजना लाना चाहिए खास करके जो मध्यमवर के वेवसाई हैं चोटे-चोटे वेवसाई करके अपना परिवार चलाते हैं अगर सोरजगार नहीं बढ़ाएंगे उनके लिए सरकार कोई स्कीम नहीं लाएगे कोरोना काल में ऐसे भी वो परिशान रहा है एक साल होने को है अगर उनके लिए कोई स्कीम नहीं लाई तो जैसे इसे सोरजगार की संभावनाए घटेगी बेरोजगारी बढ़ेगा तो कहीं न कहीं बहुत बड़ा विक्राल रूप ले लेगा और ऐसे में सरकार को बजट में कुछ प्रवधान करने की ज़ुरत है जो इन लोगों को भी कुछ फायदा हो